नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मेरे नाम है अधित शमौ और आप देख रहे हैं Commerce भाईया आज मैं लिखे हैं एक काफी बड़िया informative वीडियो जिससे आप लोगों काफी सथा help होने वाली है अपनी पूरी college life के अंदर चाहे आप 1st year के अंदर हैं चाहे आप 2nd year के अंदर हैं चाहे आप 3rd year के अंदर हैं वीडियो 1st year वाले बच्चों के लिए जादा effective रहेगी बट 2nd और 3rd year वाले बच्चे भी इस वीडियो को देख के थोड़ी सी knowledge grab कर सकते हैं आप इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करोगे जो भी इस ताइम पर college में है यह वीडियो ऐसा नहीं है specifically commerce वच्चों के लिए यह सारी fields के लिए सारे वच्चों के लिए जो कि अभी college में है क्योंकि आज हम बात करने वाले है कुछ ऐसी habits की जो कि आप लोगो develop करने चाहिए अपनी college life के अंदर जिससे आप लोग काफी successful बन पाएंगे college के बाद शुरू करते इस वीडियो को बिना किसी profit or loss के college life के अंदर आप लोगों को वैसे तो काफी सारी habits को अपनाना वड़ता है काफी सारी habits change होती है school life से college life में आते वक्त बट मैंने आप लोग लिए कुछ ऐसी habits habits निकाली है जो कि आप लोगों की सुबह से लेकर रात तक के रूटीन के अंदर फेट होने वाली है और इसको आप मतलब इन सारी habits को डिली राक में अपना books में कौनसी habits आपके अंदर पहले से है तो सबसे वहले habits हमारी जो है वह है reading books या फिर पोड़कास सुनना सब देखो reading या फिर पोड़कास को सुनना या फिर वीडियो को देखना ये एक काफी important habit आई जिसके तुरू आप लोग knowledge ले सकते हो ठीक है मतलब या तो आप books read करके knowledge ले सकते हो books read करने का मतलब ये नहीं है लड़कियों की तरह आप novels read करने लगजा मतलब लड़कियां करती है काफी सारी जो की novels read करती है fictional आपको वैसा नहीं करना है books read करने का ये मतलब आप थोड़ी mind से related या knowledge से related books को पढ़ो जिससे आपकी knowledge increase हो तो ऐसी books को बढ़ोगे तो knowledge obviously बढ़ने वाली है या फिर आप podcast सुन सकते हो podcast आजकल बहुत जादा trend में चल रहे है तो आप audio podcast सुन सकते हो या फिर वीडियो podcast सुन सकते हो जिसके दर आप लोगो basically knowledge मिलेगी आप किसी भी knowledgeable person का podcast सुनो तो आपको बदा चलेगा उसकी knowledge आप तक share होईगी या फिर आप तीसरी चीज़ कर सकते हो वीडियो देख सकते हो informative वीडियो जो कि मैं खुझ भी बहुत सारी बनाता हूं और देखता हूं तो मुझे बड़ा वज़ा आता है यह सब चीजे करने में सो आप यह अ साथ-साथ करती रहने हैं अगर आप साथ-साथ पड़ाई करते रहोंगे तो आपको final exams जो होंगे ना उसके बिल्कुल दिखतनी आने वाली है साथ-साथ आपकी GPA मतलब CGPA अच्छी मेंटेन रहेगी नेक्स आज़ाद है societies का पार्ट बनना है यह दिखो बहुत सारी societies आपके college के अंदर होगी जैसे कि dance हो गई या फिर singing हो गई या पर entrepreneurship हो गई अलगलग societies आजके देशने पर colleges के अंदर होती है और कुछ colleges के अंदर तो 22, 20, 30 बहुत सारी societies होती है इससे आप लोगों को एक exposure मिलता है नई लोगों से बातचीत कर सकते हो और अपनी ही फिल्ड के लोगों से मतलब सब्सक्राइब को डान्स करने वाले लोगों से ही बात कर पाऊगे Finance पसंद और आप उसकी society को जॉइन कर आप finance करने वाले लोग उस मतलब जो finance में इंट्रस लखते हैं उन लोगों से बाते कर पाऊगी तो थोड़े introvert से extrovert बनने में help हो जाईगी आपकी so next habit है हमारी events का part लेने आप लोग को या फिर as a audience लो चाहे आप as a participant लो मैं आपको suggest करूँ हूँ कि as a participant जादा events का पाट लो college के अंदर काफी सारे अलग अलग type की पूरे साल के अंदर events होती है so 3 साल में तो आप समझो कितने सारे events होने वाले है so आप उन events का part लो साथ ही साथ मतलब चाहे audience में बेड़ो एफर participant बनो एक चीज़ जरूर करो मतलब दोनों में पाट जरूर लो और साथ ही साथ fest होती है बहुत सारे colleges के अंदर आपके college में हो रहा है दूसरे के college में हो रहा है सारे fest को attend करो यार बहुत मज़ा आता है enjoy जरूर करो next आता हमाना investment investment एक ऐसी चीज़े जो कि बहुत सारे बच्चे पीछे चोड़ देते या फिर नहीं करते है सो मैं आपको suggest करूँ है अपनी college life के अंदर investment करना start करो चाहे daily का आप 100 रुपीज से start करतो हो मतलब daily का तो नहीं weekly या फिर monthly या फिर yearly plans को आप apply करो अपने उपर SIP वगरा जो होती है सो इन सब चीजों के अंदर वैसे मैं इतना knowledgeable नहीं हूँ इन सब चीजों से related बट फिर भी commerce field से हूँ तो आप लोग को इतना बता सकता हूँ investment आप लोग की बहुत help करेगी in future और long term plans रखो छोटे-वोटे मत बनाओ यार मेरको ना 10 महीनों के लिए invest करना है दस महीने नहीं दस साल के लिए invest करो ताकि आपका जो long term goal है वो अचीव हो पाई next आजाता है skills भाई आपको अपने skill set को increase करना है skill set आपको अच्छा बनाना है self growth पे ध्यान देना है इसका यह मतलब आप जादर जादर skills को सीखो इसका यह मतलब एकी confidence आना चाहिए आपके अंदर personality develop होनी चाहिए और भी काफी सारे skills होते हैं जो कि आप लोगों को सीखने है skills के उपर मेरे पहले ही कुछ वीडियो से आप उनको जरूर देख सकते है next आज आता हमारा courses यह देखो आप लोग college life के इंदर बहुत सरी बच्चे क्या करते हैं अपना cv maintain नहीं करते हैं मतलब cv के अंदर बनाना cv अलग बाद है वाट cv के अंदर कुछ courses को add करना special courses जो क्या आपकी knowledge को increase करते हैं enhance करते हैं आपको वह जरूर करने है suppose अगर आप एक bba bcom के बच्ची है तो आपको finance related accounts related courses को करना चाहिए और marketing related courses को सीखना चाहिए या फिर अगर आप एक bgmc student है तो आपको journalism के regarding जो भी courses होती है extra आपको उनको जरूर लेना चाहिए suppose photoshop हो गया and all और अगर आप bca कर रहे हैं तो आप लोग को coding courses को लेना चाहिए coding languages सीखनी चाहिए जिससे आप लोग की knowledge enhance हो पाए so courses हर field के लिए मैं अलग-अलग videos लेके आऊँगा बहुत ही जल्दी आप उनको जरूर देखना next time management college life के अंदर अगर आप time management अच्छे से कर पा रहे हो ना so इसका यह मतलब है कि आपकी life बाइसा बागे चलके बहुत सही होने वाली है अगर आपने time manage करना सीख लिया मतलब आप सुबा time से उठ रहे हो बच्चे पूछते है आप लोग सुबा कितने बज़े उठे ही जिससे हमारा time manage हो जाए सवार देखो it's up to you आपको कोई time table बनाने की ज़रूत नहीं है आप time manage जरूर करो इसका यह मतलब आप time waste मत करो यूटिलाइस जाद से जाद करो यह मेरा पंड़ा है नेक्स सब्सक्राइब हमारा workout fit या फिर play मतलब या तो workout करो या फिर जो भी तरीके या फिर 10th class आई है इन classes के इंदर आपने खेलना चोड़ दिया था तो अगर आपने ऐसा किया था तो प्लीज मैं आपको सुझेस्स करोंगा कि आप या तो जिम में जाईए workout करिया जिससे आपका पूरा cardio बगारा सब कुछ हो जायागा या फिर second cheese अपने दोस्तों साथ walk कर या फिर रणिंग करिये या फिर कैसे तो खेल सकते हैं बैडबल वगरा क्रिकेट वगरा जो होता है गेम्स के लिए मतलब ऐसा कुछ भी काम करो जिससे देली का एक घंटा है फिर हफते में अट-least 2 घंटे निकालो जिससे आप लोग की बॉड़ी जो है वो फिट रहे क्य सरसे नहीं करनी है यह या फिर यह सब नहीं करना है आप लोग को क्या करना है खेलना कोलम है ठिक हैं तो अभी इससी की उमर है itt्เลยustain इटरगी को जितना जान उच्छ रहता है अपने लिए बरण 100 संज गाय गरी आप लोग मैं से कोई भी हैबिट को पहले से ही अपने उपर ट्राइ कर चुके हो या फिर डेली विजिस पर करते आ रहे हो कि जैसे रीडिंग आप डेली विजिस पर करते हो तो प्लीज कमेंट करके जरू बताना बहुत अच्छा रखता जब आपके कमेंट्स आते हैं वीडियो को शेयर मुझ करते हैं